हेलो एवरिवन दोस्तों स्वागत है आप सभी का नेचरल लाइफ में एक बार फिर से आज का वीडियो खास है उन सभी के लिए जिन्हें अपने बालो के स्कैल्प में इचिंग होती है या फिर डेंडरफ की प्रोब्लेम है या तो फिर आपको जूओ की प्रोब्लेम है या उसके लिए भी ये नुस्खा बहुत ही बेनिफिशल है और ये पूरी तरह से नेचरल नुस्खा है कि आपके बच्चों को या आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा और इसे आप स्टोर करके भी वन मन्त या फिर टू मन्त के लिए भी रख सकते हैं जी हां दोस्त करें बैड गाल吧 नहीं है कि खाने में बहुत ही ठीत हैं आपको इसका यूज करना है सबसे पहले आपको एक पका हुआ सिताफंना है यह पूरी तरह से पक चुका है यह देखिए अब इससे आपको खा लेना है जी हाँ दोस्तों आपको इसे खा लेना है और इसके अंदर के जो बीज होते हैं हमें उसकी जरुरत है इसके अंदर इस तरह के बीज होते हैं बस आपको ये बीज है उसे निकाल लेना है मैंने यहाँ पर पूरे एक सिताफल के बीज निकाल लिए है अब इन बीजों को हम थोड़ा सा वस्क कर लेंगे वस्क करने के बाद आप इसे सुखा दीजिए या तो फिर आप कपड़े से पूँच भी सकते हैं और इसे क्लेन कर लीजिए वीजो को वोस करने के बाद क्लिन करने के बाद हमें कोकोनट ओईल लेना है आप जो भी कोकोनट ओईल यूज करते हैं उसे ले सकते हैं अब एक खाली पैन में हम कोकोनट ओईल एड़ करेंगे अब इस पैन में हम 200 ml जिटना कोकोनट ओईल ले लेंगे अब इस ओईल को हमें गैस पर बॉइल करना है जब ये ओईल उबलने लगे तब इसके अंदर हमें ये बीच डाल देने हैं अपको बस 5 मिनट तक ओईल को उबलना है बीच के साथ उसके बाद इसे आदा गंटा के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दे जब हम बीच के साथ ओईल को उबलेंगे तो बीच के अंदर का जो गुन है वो सारा इस ओईल के अंदर आ जाएगा इस बीच के अंदर antiseptic और antifungal properties होती है जो हमारे scalp को healthy बनाने के लिए और clean रखने के लिए बहुत ही ज्यादा beneficial है मैं भी अपने बच्चे को कम से कम विक में एक बार तो इस oil का ज़रूर यूज करती हूँ ताकि वो स्कूल में किसी भी बच्चे के साथ रहे उसे जूएं या फिर dandruff चैसी कोई भी problem नहीं होगी इस oil का use male या female दोनों कर सकते हैं बच्चे हो या बुड़े हो किसी भी age के लोग कर सकते हैं इस oil से आपके बालों में अगर जूएं या फिर dandruff की problem है तो बस एक हे बार के इस्तमाल से आई शोर कि ये problem आपकी दूर हो जाएगी और अगर आपके बाल जड़ते हैं तो ये आपके बालों को इतना मस्बूत बनाएगा कि आपके बाल तुरंत ही गिरना बन हो जाएगे तो ये नुस्का बहुत ही ज़्यादा beneficial है और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करने की भी जरूरत नहीं है जिससे हम वेश्ट समझ के फैक देते हैं ऐसे बस इस बीज का आपको यूज करना है अब मैं इसे छणनी की मदद से चान कर वापस इसी कंटेनर में स्टोर करके रख दूँगी अगर आपको डेंटरफ की प्रॉब्लम है या तो फिर जूओं की आपके लिए यह अकसीर इलाज है आप इसे जरूर ट्राय करें आपको 110 परसेंट रिजर्ट मिलेगा अश्योर दोस्तो इस वीडियो से आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी तो प्लीज दोस्तो वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे और भी यूसफुल वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो ऐसे और भी यूसफुल वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिंद